कहावत है होंसले बुलंद हों तो अक्सर उडान छोटी पर जाती है अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने कुछ ऐसा ही कर दिखाया रशिद खान की इस टीम के होंसले इतने बुलंद थे कि आस्ट्रेलिया जैसी टीम को गम में डुबो दिया टीट्वेंटी वर्ल्ड कप दोजार चोविस में अफगानिस्तान ने बंगला देश को आखरी सुपर एट मैच में हराकर सेमी फाइनल में जगा बनाई है इस जीत ने आस्ट्रेलिया को रूला दिया भले ही आस्ट्रेलिया हिलाडियों के रियक्शन नहीं दिख सके लेकिन सभी सिर पर हाथ रख कर बैठे होंगे अफगानिस्तान के सेमी फाइनल में पहुंचना भारत में भी सेलिब्रेट किया जा रहा है हो भी क्यो ना आखिर आस्ट्रेलिया को बाहर कर अफगानिस्तान ने भारतिये फैंस के कलेजे को भी ठंड़क जो पहुंचाई है अफगानिस्तान ने इतिहास रचते हुए टी-ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में जगा बनाई यह है पहला मौका है जब आफगानिस्तान की टीम वर्ल्ड कप के सेमी फाइनल में पहुंचने में सफल रही इस खोशी के मौके पर राशीद खान स्मेथ टीम के कई खिलाडियों की आँखों में आँसू दिखे कोच जोनाथन ट्रॉट से लेकर बॉलिंग कॉंसल्टेंट ड्रेवन रावो तक के चेहरे पर रोनक साफ नजरा रही थी और ऐसा हो भी क्यो ना पहले उस्ट्रेलिया को चारों खाने चित करना जिसके नाम सबसे जादा वर्ल्ड कप जीतने का रिकॉर्ड है और कुछ घंटों के भीतर ही उसे टुर्नामेंट से बाहर कर देना किसी अजूबे से कम तो नहीं अफगानिस्तान के सेमी फाइनल में पहुँचने का जशन भारतिये फैंस भी मना रहे हैं भारतिये फैंस को सबसे बड़ा सकून औस्ट्रेलिया के T20 वर्ल्ड कप से बाहर होने पर मिला पता दें कि औस्ट्रेलिया ने कुछ महीनों से अंदर ही टीम इंडिया का ICC ट्रॉफी जीतने का सपना तोड़ा था अब उस्ट्रेलिया को T20 वर्ल्ड कप से बाहर होने पर अगर सबसे ज़्यादा खुशी किसी को है तो वह है भारतिये फैंस ही है